Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? सो, मैं आशा करती हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और भाई हाजिर हो चुके होंगे इस सेशन में। सो, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमने जैव प्रक्रम का बायोलॉजी का एक चैप्टर स्टार्ट किया है class 10th के प्यारे प्यारे से बच्चों के लिए, और आज हम जैव प्रक्रम में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम क्या है? सो, जिसका नाम है पोषण, जिसे इंग्लिश में हम nutrition बोलते हैं। हालांकि ये पार्ट या मैं ऐसा कहूँ ये टॉपिक थोड़ा सा बड़ा है, तो मैंने कोशिश की है कि मैं इसे दो पार्ट में आप सभी को प्रोवाइड कराऊं, जिसके लिए आज मैं लेकर आई हूं आप सभी के सामने इसका पहला पार्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस सेशन को इसी बात से। सबसे पहले तो हम हमारे चैनल के बारे में जान लेते हैं, तो बहुत ध्यान से सुनिएगा। यदि आप क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ में किसी भी क्लास में हैं, so Magnet Brains Hindi medium channel पर आप अपने Subject की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। किसी भी क्लास को देखने के लिए आपको कोई कोर्स बिल्कुल भी परचेस नहीं करना होगा बेटा, और ना ही किसी तरह की कोई पेमेंट करनी होगी, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हम पांच स्टेट बोर्ड कवर कराते हैं, और वो कौन-कौन से हैं? UP board, Bihar board, MP board, Rajasthan board, Delhi board, और जितने भी स्टेट बोर्ड्स हम आपके लिए कवर करा रहे हैं और जितनी भी क्लासेस हम आपको प्रोवाइड कराते हैं वो सब आपको हमारे चैनल पर अरेंज फॉर्मेट में मिलेगी, जहां बेसिक से लेकर एडवांस लेवल हम लेकर चलते हैं और हाँ, आपके सारे डाउट्स करते हैं सॉल्व। इसी के साथ मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ कि अंत में अब बात आती है कि ठीक है मैम, सारी इन्फॉर्मेशन आपने हमें दे दी, लेकिन सबसे लास्ट में हमें ये बता दीजिए कि जितना भी आप हमें पढ़ा रहे हैं और आप हमें जो पढ़ा चुके हैं उन सबके नोट्स हमें कहाँ से मिलेंगे। सो उनकी जो लिंक है वो आपको नीचे मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स, बॉक्स में, वहाँ से आप ई नोट्स और ई बुक डाउनलोड कर सकते हैं। इसी के साथ साथ हमारा एक इंग्लिश मीडियम चैनल भी है, जहाँ पर यदि आप केजी से लेकर क्लास ट्वेल्थ में किसी भी क्लास में है, सो अगर आप इंग्लिश में पढ़ाई करना चाहते हैं तो आप हमारे इंग्लिश मीडियम चैनल से भी पढ़ सकते हैं। बस यही इन्फॉर्मेशन देनी थी। अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे इस प्यारे से सेशन को, जहां सबसे पहले हम जानेंगे, जानेंगे पोषण यानी nutrition के बारे में कि ये क्या होता है। देखो भाई, सोचने वाली बात है कि ये पोषण के तरीके सब में अलग-अलग हो सकते हैं, पर हाँ, ये ज़रूरी तो सभी के लिए है। जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, जितने भी सजीव होते हैं ना बेटा, सभी को जिंदा रहने के लिए, जीवित रहने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? तो सभी को पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, यानी न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ये जो पोषक तत्व होते हैं, जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जो सभी सजीवों के लिए आवश्यक है, ये उनके शरीर में पहुंचते कैसे हैं? इन सब चीज़ों के पहुंचने के तरीके क्या-क्या हैं? तो बस आज के सेशन में हम पोषण यानी nutrition को अलग-अलग प्रकार से जानेंगे, अलग-अलग प्रकार से समझेंगे।
और स्टार्ट करते हैं हम इसी बात से, जब हम टहलते हैं या फिर हम साइकिल की सवारी करते हैं तो हम ऊर्जा का उपयोग करते हैं। बिल्कुल सही बोला है आपके एनसीईआरटी में, इस एग्जाम्पल से इसे समझाने की कोशिश की है, पर हम इसमें जितने भी काम दिन भर में करते हैं ना वो सब शामिल कर सकते हैं, इंक्लूड कर सकते हैं। हमारे द्वारा सोकर उठने से लेकर रात में सोने तक की पूरे प्रोसेस की अगर हम बात करें या दिन भर के जितने भी हम काम करते हैं सभी को अगर हम इंक्लूड करें तो एक बात बताओ, अगर तुम्हारे शरीर में एनर्जी ही नहीं होगी, ऊर्जा ही नहीं होगी, तो क्या तुम सब ये काम कर सकोगे? फिर तुम्हारा आंसर क्या आएगा, नहीं मैम हम तो फिर कुछ कर ही नहीं पाएंगे। जैसे कई बार हम बीमार हो जाते हैं, कितना वीकनेस सा फील होता है हमको, तो हमारा उस समय काम करने का भी मन नहीं करता, और कई बार इतने ज़्यादा बीमार भी होते हैं कि शायद हमें खड़े होने में भी दिक्कत हो। कारण क्या होता है, उस समय ऊर्जा जो है वो पूरी तरह से हमारे शरीर में ख़त्म होने लगती है, जिसके लिए हमें क्या अलग से लेनी पड़ती है टैबलेट्स या इंजेक्शंस। सो बात इस तरह से है कि जब हम टहलते हैं, जैसे हम इस एग्जाम्पल से इसे समझें, तो जब हम टहलते हैं या हम साइकिल की सवारी करते हैं तो भैया हमें क्या चाहिए, ऊर्जा। हम अगर सीधे चल रहे हैं या हम दौड़ रहे हैं या हम साइकिल चला रहे हैं, किसी भी स्थिति की अगर मैं बात करूं तो हमें क्या चाहिए होती है भैया, एनर्जी चाहिए होती है। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ, उस स्थिति में भी जब हम कोई आभासी क्रियाकलाप नहीं कर रहे हैं, हमारे शरीर में क्रम की स्थिति के अनुरक्षण करने के लिए भी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। इसी के साथ वृद्धि हो गई यानी कि ग्रोथ, विकास यानी डेवलपमेंट, प्रोटीन संश्लेषण आदि में हमें बाहर से भी पदार्थों की क्या होती है, आवश्यकता होती है। हमें आदि से भी बाहर से पदार्थों की क्या होती है, आवश्यकता होती है। ये ऊर्जा का स्रोत तथा पदार्थ जो हम खाते हैं वो क्या होता है, भोजन होता है। अगर हम भोजन नहीं करेंगे तो आपको भी पता है हमारे बॉडी में, हमारे शरीर में ऊर्जा यानी कि एनर्जी बेटा फिर नहीं होगी। ये एनर्जी हमारे शरीर में कैसे पहुंचती है, खाने पीने से ही पहुंचती है। हम दिन भर में न जाने कितनी चीज़ें खाते हैं, पर मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये सारी ही चीज़ें हमारे शरीर के लिए कैसी होती हैं, बहुत ज़्यादा आवश्यक होती हैं। अब मुझे एक बात बताओ, जैसे कई बार हम घर पे मम्मी पापा से गुस्सा हो जाते हैं, ऐसा होता है ना कई बार कि हमें डांट पड़ गई है ना, छोटे में ऐसा होता है, बड़े होके ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। बड़े होके तो हम ऐसी हरकत करते ही नहीं अगर हम समझदार हैं तो, है ना। लेकिन जब छोटे होते तो हमें डांट पड़ जाती है कि अरे पढ़ाई क्यों नहीं कर रहे हो, चलो पढ़ाई करो। फिर कई बार गुस्से में इतनी डांट हमें पड़ जाती है कि हम गुस्से में खाना ही नहीं खाते। ज़रूर मुझे बताना आप में से कितने स्टूडेंट ऐसा करते हैं। पर जब आप खाना नहीं खाते, चलो मान लो एक टाइम के लिए खाना छोड़ दिया, हालांकि घर वालों ने फोर्स तो किया होगा लेकिन आपने नहीं खाया, लेकिन आपको क्या होगा, थोड़ा थोड़ी देर बाद लगेगा मुझे बहुत तेज़ भूख लग रही है, बहुत तेज़ भूख लग रही है। फिर अगर आप थोड़ी देर बाद और देखोगे तो आपको थोड़ा सा वीकनेस जैसा भी फील होने लगेगा। अगर आपकी डाइट अच्छी होगी ना, आपका इम्यून सिस्टम अच्छा होगा तो आप फिर भी कंट्रोल कर जाओगे। लेकिन आप ऐसे वाले व्यक्ति होंगे कि आपको खाने के बिना तो रह ही नहीं सकते हो, दिक्कत होने लगेगी फिर तो हाँ पक्के में दिक्कत होना ही है। सो, हमें एनर्जी चाहिए ना, और वो एनर्जी कैसे मिलती है? खाने पीने से। ओके, तो जब हम टहलते हैं या फिर हम साइकिल की सवारी करते हैं तो हम ऊर्जा का उपयोग करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल करते हैं। उस स्थिति में भी जब हम कोई आभासी क्रियाकलाप नहीं कर रहे हैं, हमारे शरीर में क्रम की स्थिति के अनुरक्षण करने के लिए भी हमें क्या होती है? ऊर्जा की रिक्वायरमेंट होती है, आवश्यकता होती है। वृद्धि हो गया, चाहे विकास यानी डेवलपमेंट हो गया, प्रोटीन संश्लेषण आदि में हमें बाहर से भी पदार्थों की आवश्यकता होती है। जी हाँ, और ये ऊर्जा का स्रोत तथा पदार्थ जो हम खाते हैं वो क्या होता है? भोजन होता है। हमें भोजन की आवश्यकता होती है। इसी के साथ अब बात आती है, जैसे इसमें वृद्धि विकास लिखा है ना, तो अगर हम अपने शरीर की वृद्धि करना चाहते हैं, चाहे ग्रोथ चाहे हम डेवलपमेंट करना चाहें, सबके लिए हमें खाना तो चाहिए ही होगा, बिना खाने के कुछ नहीं होगा। अब इसके साथ हम आगे बढ़ते हैं, सजीव अपना भोजन कैसे प्राप्त करते हैं। तो हमें ये तो पता चल गया है कि भाई जिंदा रहने के लिए हमें तो चाहिए खाना। इवन हमें ही नहीं, जितने भी सजीव है, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, सबको क्या चाहिए होता है? फूड, यानी कि खाना। बिना खाने के एक छोटी सी चींटी भी जिंदा नहीं रह सकती और हम भी जिंदा नहीं रह सकते और एक बड़ा सा हाथी भी जिंदा नहीं रह सकता है। तो हम सबको जिंदा रहने के लिए खाना तो चाहिए, लेकिन ये खाना हमारे शरीर में पहुंच कैसे रहा है, ये एक सोचने वाली बात है। तो इसके लिए मैं आपको एक, इसके लिए मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सजीव अपना भोजन कैसे प्राप्त करते हैं। तो चलो सजीवों को लेकर हम बात करते हैं और एक ही बार में पूरा पढ़ पाना संभव नहीं है, तो हम एक एक करके जानेंगे। सो सभी जीवों में ऊर्जा तथा पदार्थ की सामान्य आवश्यकता समान है, बिल्कुल सही बोला है। सभी जीवों में ऊर्जा तथा पदार्थ की सामान्य आवश्यकता समान है, बिल्कुल सही कहा है, सही कहा है। लेकिन इसकी आपूर्ति कैसी होती है? भिन्न विधियों से होती है। हम सबको ये तो पता है कि ऊर्जा भी हमें चाहिए, खाना भी हमें चाहिए, जिंदा रहने के लिए बहुत सारी चीजें करनी पड़ेगी। लेकिन हम ये जो खाना खा रहे हैं, आप मुझे एक बात बताओ, इसकी जो आपूर्ति होती है वो सभी सजीवों में कैसी होती है? भिन्न भिन्न होते हैं। जैसे कुछ कैसे होते हैं शाकाहारी, कुछ कैसे होते हैं मांसाहारी, कुछ जीव कैसे होते हैं सर्वाहारी, होते हैं कि नहीं होते हैं? तो आप सोचने वाली बात है। जैसे आप प्लांट्स हो गए, भाई प्लांट्स खाना कैसे खाते हैं? तो प्लांट्स तो अपना खाना खुद से ही बनाते हैं, तो उनका तरीका खाना खाने का कैसा हो गया? अलग हो गया। एनर्जी बनाने का कैसा हो गया? अलग। हमारे बॉडी में बात करेंगे तो हमारे शरीर का ऐसा कोई ऑर्गन नहीं है जिसमें खाना बन रहा होगा। हमें खाना चाहिए होता है तो हम कैसे ले लेते हैं? तो हम अपने फूड के लिए एनिमल पर भी डिपेंड होते हैं, प्लांट्स पर भी। हम एनिमल बेस्ड प्रोडक्ट भी लेते हैं, प्लांट बेस्ड प्रोडक्ट भी लेते हैं। तो ऐसे करके चीजें चल रही होती हैं। इसीलिए कहा है कि सभी चीजों जीवों में ऊर्जा तथा बेटा पदार्थ की सामान्य आवश्यकता कैसी है? समान है, लेकिन इसकी आपूर्ति भिन्न भिन्न या भिन्न विधियों से होती है। कुछ जीव अकार्बनिक स्रोतों से कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल के रूप में सरल पदार्थ प्राप्त करते हैं। ये जीव कैसे होते हैं? स्वपोषी होते हैं और जिनमें सभी हरे पौधे तथा कुछ क्या आते हैं? जीवाणु आते हैं।
अन्य जीव जटिल पदार्थों का उपयोग करते हैं, जैसे कुछ क्या करते हैं तो कुछ जीव अकार्बनिक स्रोतों से क्या करते हैं भैया CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल के रूप में सरल पदार्थ प्राप्त कर लेते हैं। यानी वो अपना खाना कैसे बनाते हैं, वे जीव स्वपोषी होते हैं, अपना खाना खुद बनाते हैं, बस उन्हें कुछ चीज़ों की आवश्यकता होती है। इसी के साथ इसमें सभी ग्रीन प्लांट्स आते हैं और कुछ बैक्टीरिया इसमें आते हैं, सारे नहीं कुछ बैक्टीरिया। अन्य जीव जटिल पदार्थों का उपयोग करते हैं, बिल्कुल सही कहा है। इन जटिल पदार्थों को सरल पदार्थों में खंडित करना क्या होता है, अनिवार्य होता है, ताकि ये जीव के संरक्षण तथा वृद्धि में प्रयुक्त हो सके। बिल्कुल सही कहा है। जैसे कुछ जीव कैसे होते हैं तो भैया वो जटिल पदार्थों को कॉम्प्लेक्स फ़ूड खाते हैं, कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस लेते हैं। अब उसका डाइजेशन तो नहीं हो सकेगा ना भैया, उसको अगर हमें पाचित करना है या शरीर में हमें ऊर्जा की आवश्यकता है तो पहले तो उसे हमें खंडों में विभाजित करना होगा या मैं कहूँ उसे ब्रेक डाउन करना होगा। तो इसीलिए जटिल पदार्थों को सरल पदार्थों में खंडित करना क्या होता है, बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है। ये हम भी करते हैं। हम क्या करते हैं, जैसे मान लो हमने रोटी खाई, सब्जी खाई, चावल खाया, एक्स वाई जेड कुछ भी खाया, आप जब खाते हो तो उसको डाइजेशन भी तो उसका होना चाहिए। आपने रोटी खाई, रोटी से हमें क्या मिलता है, ग्लूकोज। अब आपने मान लो एक रोटी खाई, ऐसे बड़ी की बड़ी एक रोटी खा के ऐसे निगल लोगे क्या उसको? नहीं ना, उसको आप चबाओगे, है ना, आप उसको चबाओगे, फिर उसमें चबाने के बाद पहले उसका डाइजेशन होगा, कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन माउथ में होगा, ऐसे करके पूरी प्रोसेस होगी, कहाँ कहाँ फूड जाना होता है, है ना, उन उन जगह पर पहुँच के उसमें जो एंजाइम्स होते हैं वो डाइजेशन में हेल्प करेंगे, फिर हमें एनर्जी मिलेगी। ऐसे चलती है पूरी प्रोसेस, हवा में नहीं चलती है। तो हमारा फूड भी कैसे होता है, सामान्य रूप में पहले पहले कैसा होता है, कॉम्प्लेक्स होता है, फिर उसको हम सिंपल फॉर्म में क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं। बात समझे कि नहीं समझे बेटा? तो भाई इसी बात पे लाइक करते हुए चलना। अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया हो तो सेशन को हमें लाइक भी करते हुए चलना है और इसे हमें शेयर भी करते हुए चलना है। ओके, नाउ नेक्स्ट आते हैं अब हम अपनी कहानी की तरफ आगे की। इसे प्राप्त करने के लिए जीव जो होते हैं भैया वो जैव उत्प्रेरक का उपयोग करते हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, एंजाइम्स बोलते हैं। और एंजाइम्स की सहायता एंजाइम्स की सहायता से ही ये पाचन में क्या करते हैं, सहायता करते हैं। ठीक है, अभी जैसा कि मैंने आपको बताया। अतः विषमपोषी उत्तरजीविता के लिए प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप परोक्ष रूप से स्वपोषी पर आश्रित होते हैं। जंतु तथा कवक इसी प्रकार के विषमपोषी जीवों में सम्मिलित तो होते हैं। किसमें होते हैं? जंतु और कवक जो होते हैं वो इसी प्रकार के विषमपोषी जीवों में शामिल होते हैं। ठीक है, ओके, नाउ इसी के साथ आते हैं। अब हम एक एक करके जानेंगे भैया, एक एक करके समझेंगे कि ये जो स्वपोषी पोषण है एक्चुअली में वो कैसे होता है, कैसे मिलता है, क्या क्या इसके पीछे की कहानी होती है। मैं आपको बताऊं, इतना मज़ेदार सा ये चैप्टर है जैव प्रक्रम, यहाँ छोटी छोटी चीज़ें आपकी क्लियर होंगी। जैसे मैं आपको स्वपोषी पोषण के बारे में बताती हूँ। सो भैया होता यह है, स्वपोषी जीव की कार्बन तथा ऊर्जा की आवश्यकताएं प्रकाश संश्लेषण द्वारा पूरी होती है। यहाँ पर यह शब्द अपने आप में एक बहुत बड़ा शब्द है, क्योंकि यहाँ पर लिखा है प्रकाश संश्लेषण, इंग्लिश में जिसे हम क्या बोलते हैं, फोटोसिंथेसिस कहते हैं। सो बेसिकली अगर हम देखा जाए स्वपोषी पोषण कौन करते हैं, प्लांट्स करते हैं। कौन से प्लांट्स? ग्रीन प्लांट्स। और ये किसकी हेल्प से करते हैं? सनलाइट की हेल्प से करते हैं, क्योंकि इन्हें क्या चाहिए होता है, सूर्य का प्रकाश। सनलाइट की हेल्प से ही ये अपना खाना बनाते हैं। एटमॉस्फेयर से और क्या चाहिए होता है इन्हें, CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। और इन्हें क्या चाहिए होता है, सो रूट्स यानी जड़ों से पानी। अभी मैं आपको पूरा डायग्राम स्ट्रक्चर बना के पढ़ाती हूँ। ओके, सो मैंने आपको क्या बोला, स्वपोषी जीव जो होते हैं तो स्वपोषी जीव की कार्बन तथा ऊर्जा की आवश्यकताएं प्रकाश संश्लेषण के द्वारा ही पूरी होती हैं। इसी के साथ यह एक ऐसा प्रक्रम है जिसमें स्वपोषी बाहर से लिए पदार्थों को ऊर्जा संचित रूप में परिवर्तित करता है, कर देता है। तो ये एक ऐसा प्रक्रम है जिसमें स्वपोषी बाहर से लिए पदार्थों को ऊर्जा संचित रूप में परिवर्तित कर देता है। इसी के साथ साथ ये पदार्थ कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल के रूप में लिए जाते हैं। किसके रूप में लिए जाते हैं? तो ये ऐसे पदार्थ होते हैं जो CO2 और वाटर के फॉर्म में लिए जाते हैं, जो सूर्य के प्रकाश तथा क्लोरोफिल की उपस्थिति में, किसकी उपस्थिति में भैया? क्लोरोफिल की उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तित कर दिए जाते हैं, जिससे उन्हें क्या मिलती है? एनर्जी यानी ऊर्जा। अभी समझा रही हूँ मैं ये पूरा। कार्बोहाइड्रेट पौधों को ऊर्जा प्रदान करने में क्या होते हैं भैया? प्रयुक्त होते हैं। तो यहाँ पर जितना लिखा है, तो एक काम करते हैं, आगे इससे रिलेटेड अभी और भी चीज़ें पढ़नी होगी, तो सबसे पहले तो मैं इसी कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन कर देती हूँ, समझा देती हूँ। तो भाई होता ये है कि जैसे प्लांट्स की अगर मैं बात करूँ तो प्लांट्स क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस पर। इसके लिए मुझे प्लांट का क्या बनाना होगा, एक प्यारा सा स्ट्रक्चर बनाना होगा। चलो भैया बना लेते हैं। इसको मैंने कुछ इस तरह से बनाया है, इस वाले सेक्शन को कुछ ऐसे बनाया है और इस वाले सेक्शन को जो है मैंने कुछ इस तरह से बनाया है, ठीक है। और ये कुछ ऐसे ही चलेगा। अब ये वाला पार्ट क्या है, ये वाला सेक्शन रूट वाला सेक्शन है, जिसे हम क्या बोलते हैं, जड़ बोलते हैं। ओके, और जड़ों में क्या पाया जाता है, ढेर सारा पानी होता है। अब ये मत कहना पानी कहाँ से आया, वो भी स्टोरी वो भी कहानी मैं आपको समझा देती हूँ, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे मैंने यहाँ पर इसे कर दिया। अब क्या होता है, तो भैया जो मैंने ये बनाया है यहाँ पर मुझे क्या बनाना होगा, थोड़ा सा स्ट्रक्चर इसका इंक्रीज करना होगा और मुझे यहाँ पर बनानी होंगी लीव्स, यानी कि क्या बेटा, पत्तियाँ। तो मैंने बनाई यहाँ पर पत्ती और मैंने क्या बनाई यहाँ पर एक पत्ती, और मैंने इसे क्या किया है, तो मैंने इसको कंप्लीट कर दिया, ठीक है। यहाँ पर यू ऐसे और ये ऐसे। अब क्या होगा, तो होगा ये कि यहाँ पर मैं एक फ्लावर बना देती हूँ, इधर पर क्या बना देती हूँ भैया, एक फ्लावर प्यारा सा। अच्छे से फोटोसिंथेसिस बताऊँ ना जब मैं बता ही रही हूँ तो, हम्म। और फिर इस वाले सेक्शन को मैंने ऐसे बना दिया। ओके, आप भी ऐसे बनाना तो आपको भी मज़ा आएगा पढ़ने में, है ना। थोड़ा इंटरेस्टिंग वे में ही हमें पढ़ाई करनी है, ऐसे बोरिंग बोरिंग नहीं करना कि बस मैम ने बोल दिया फोटोसिंथेसिस तो हो जाएगा ना जी ना। और मैं एक और कलर यूज़ कर लेती हूँ यहाँ पर, और वो है ये, और मैंने इसे ऐसे बनाया और ये ऐसे, दैट्स इट, फिनिश, ठीक है। देखो भाई, ये बनाने के पीछे रीज़न है, ये बनाने के पीछे कारण है। अब जो पूरी प्रोसेस है ना बेटा, वो आपको बहुत इजी वे में समझ में आएगी, अच्छे से समझ में आएगी। अब पहले तो मैं यहाँ पर क्या बनाऊंगी, सन, क्योंकि मुझे क्या चाहिए होगी यहाँ से, सनलाइट चाहिए होगी, यानी क्या चाहिए होगा, सूर्य का प्रकाश। सो, हमने क्या देखा, ये क्या है हमारा सन, और अगर बात आती है किसकी, सन की, ठीक है। और अगर बात किसकी आती है, सन की, तो पहली बात तो ये है हमारा सन। ओके, तो देखो भाई, जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है, इसमें बेसिकली होता यह है कि जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो अपना फूड खुद ही बनाते हैं, तभी तो हम इन्हें क्या बोलते हैं, स्वपोषी बोलते हैं। यानी ये अपने फूड के लिए किसी पर डिपेंड नहीं होते हैं, आश्रित नहीं होते हैं। इनको कुछ चीज़ें चाहिए होती हैं और वो क्या होती है, सनलाइट चाहिए होती है। सनलाइट की हेल्प से ही ये क्या करते हैं भैया, अपना फूड बनाते हैं, अपना खाना बनाते हैं। बिना सनलाइट के इनका फूड नहीं बनता है। पौधे का कौन सा भाग है जहां पर खाना बनता है, तो हम क्या बोलेंगे कि भैया वो सेक्शन तो पत्ती वाला सेक्शन है, यानी कि पत्ती वाला भाग है। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ, पत्ती में जब खाना बनता है तो पत्ती को सनलाइट तो चाहिए ही होती है, और एटमॉस्फेयर से क्या चाहिए होती है, सो एटमॉस्फेयर से ये कार्बन डाइऑक्साइड भी गैस लेता है। इसी के साथ साथ रूट्स वाले सेक्शन में पानी होता है और पानी को भी क्या है अपनी तरफ लेता है ऊतक की सहायता से। तो खाना बनाने के लिए इसे क्या चाहिए भैया, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, पानी भी चाहिए थोड़ा सा, और इसे क्या चाहिए, सनलाइट। इनके माध्यम से ये खाना बनाएगी कौन, पत्ती। साथ ही साथ पत्ती में क्या पाए जाते हैं, हरित लवक। पत्ती में क्या पाया जाता है, अ, अभी लिखा था ना क्लोरोफिल, जिसे हिंदी में हम पर्णहरित बोलते हैं। क्लोरोफिल क्या होता है, सो एक ये वर्णक होता है, ठीक है। सो वो भी इसमें पाया जाता है। ये सब आपस में मिलकर प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया होती है फोटोसिंथेसिस में हेल्प करते हैं। ये पत्ती खाना बनाती है, ये कार्बोहाइड्रेट के रूप में जो है मतलब एनर्जी इसको मिलती है, और ये जो खाना बना के एनर्जी बनाती है वो पूरे प्लांट को डिस्ट्रीब्यूट कर देती है। किसकी सहायता से, ऊतकों की सहायता से। ओके, तो इस तरह से चलने वाली ये पूरी प्रोसेस होती है, इस तरह से चलने वाली ये पूरी कहानी होती है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको इस जो मैंने स्टोरी बताई है उससे अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो हमने क्या देखा कि ये पदार्थ कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल के रूप में लिए जाते हैं, जो सूर्य के प्रकाश तथा क्लोरोफिल की उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट में यानी ऊर्जा में परिवर्तित कर देते हैं। कार्बोहाइड्रेट से ही हमें बॉडी में क्या मिलती है, एनर्जी, चाहे हम हो चाहे प्लांट्स हो, कार्बोहाइड्रेट ही क्या प्रोवाइड करता है, एनर्जी प्रोवाइड कराता है। कार्बोहाइड्रेट पौधों को ऊर्जा प्रदान करने में क्या किए जाते हैं, प्रयुक्त किए जाते हैं। कोई कंफ्यूजन, कोई समस्या? चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम और इसे और अच्छे से समझते हैं। जो कार्बोहाइड्रेट तुरंत प्रयुक्त नहीं होते उन्हें मंड के रूप में संचित कर लिया जाता है। अब मान लो कि कार्बोहाइड्रेट का तुरंत प्रयोग नहीं करना है तो उसका मंड के रूप में क्या कर लिया जाता है, मंड के रूप में उसको स्टोर कर लिया जाता है, यानी उसको संचित कर लिया जाता है। यह रक्षित आंतरिक ऊर्जा की तरह कार्य करेगा तथा पौधे द्वारा आवश्यकता अनुसार प्रयुक्त कर लिया जाएगा। जैसे हमारे बॉडी में क्या होता है, मान लो कि एक टाइम हमने खाना नहीं खाया तो तुरंत गिर के बेहोश नहीं हो जाएँगे। वे व्यक्ति जो बिना खाने के नहीं रह सकता उसकी बात अलग है, लेकिन हाँ ऐसा नहीं होगा कि तुरंत चक्कर खा के हम दो घंटे में गिर के खड़े गिर ही जाएँगे। नहीं भाई, हमारे बॉडी में एनर्जी तो होगी, क्षमता तो होगी, हम भूखे तो रह सकेंगे, कुछ देर की क्षमता रहती है हमारे पास, कुछ घंटों की क्षमता होती है। तो वो कैसी होती है, क्योंकि इतने दिन का जो हमने खाया पिया हुआ है, हमारे बॉडी में सब कुछ है, प्रोटीन भी है, कार्बोहाइड्रेट भी है, फैट भी है, सारी चीज़ें हमारे पास एनर्जी स्टोर भी है। आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा कि जो एनर्जी यानी ऊर्जा होती है वो हमारी एटीपी में स्टोर होती है, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट में। तो हमारे शरीर में ऊर्जा क्या होती है, स्टोर रहती ही है। लेकिन एक टाइम ऐसा आता है कि अगर हम उसको अलग से ऊर्जा नहीं दे रहे हैं तो हमारे शरीर की ऊर्जा भी खत्म हो जाती है और हम बहुत ज़्यादा वीक फील करते हैं। ऐसे ही सेम प्लांट्स के साथ होगा। यहाँ पर जो मंड के रूप में इसे स्टोर करके रखा जा रहा है, ये रक्षित आंतरिक ऊर्जा की तरह कार्य करेगा और जब पौधे को, प्लांट को इसकी आवश्यकता होगी, इसकी रिक्वायरमेंट होगी, तो उसे वहां पर वो यूज कर लेगा। समझे कि नहीं समझे? कुछ इसी तरह की स्थिति हमारे अंदर भी देखी जाती है, जैसा कि मैंने आपको बताया, सेम ऐसा हमारे अंदर भी होता है। ज़रूरत होगी, वैसे तो हमारे बॉडी में एनर्जी है और ज़रूरत होगी, मान लो कभी हमने एक आध एक टाइम या दो टाइम ठीक से खाना नहीं खा पाए तो हमारे शरीर में जो पहले की ऊर्जा है वो हमें ज़िंदा रखेगी, एनर्जेटिक रखेगी। लेकिन लगातार अगर हमारे शरीर में अलग से खाना नहीं पहुंच पा रहा है, टाइम टू टाइम चीज़ें नहीं हो रही, तो हम बीमार भी हो जाएंगे, कमज़ोर हो जाएंगे, समझे? सो नेक्स्ट आते हैं, हमारे द्वारा खाए गए भोजन में व्युत्पन्न ऊर्जा का कुछ भाग हमारे शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में स्टोर हो जाता है। इसी के साथ मैं आपको अभी ये पूरी कहानी एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। अगर मान लो जैसे हमने हमारी वाली बात तो जान ली, हमने हमारा जाना कि हमारे द्वारा खाए गए भोजन से व्युत्पन्न ऊर्जा का जो कुछ भाग है भैया वो हमारे शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में क्या होता है, स्टोर हो जाता है। खैर ये हमारे बॉडी की बात थी। अब आते हैं प्लांट्स की तरफ। सो ये इक्वेशन अगर आप पेपर में लिख दोगे ना भाई, मज़ा आ जाना है बहुत ज़्यादा। होता ये है बेटा कि जो आपको दिख रहा है क्या कि यहाँ पर क्या है CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड और क्या है H2O यानी कि वाटर यानी कि पानी, और क्लोरोफिल की उपस्थिति में सूर्य के प्रकाश में इनने आपस में क्या की रिएक्शन अभिक्रिया की और हमें क्या दे दिया C six H twelve O six यानी हमें क्या दिया है ग्लूकोज, ऑक्सीजन गैस यहाँ से रिलीज हुई और H2O यानी कि वाटर भी प्राप्त हुआ। सो बात कुछ इस प्रकार से है कि जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है, सो उसमें क्लोरोफिल चाहिए ही चाहिए होता है। इसी के साथ साथ एटमॉस्फेयर का CO2 चाहिए होता है, पानी चाहिए होता है। जब ये आपस में रिएक्शन करते हैं तो ये O2 को रिलीज करते हैं, क्योंकि प्लांट्स को O2 नहीं चाहिए तो ये ऑक्सीजन रिलीज कर देते हैं, इनके पास एनर्जी बन जाती है, ग्लूकोज मिल जाता है पौधों को और इसी के साथ H2O भी प्राप्त होता है। इस इक्वेशन को पेपर में लिख दोगे तो पूरे में से पूरे नंबर आने हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट आते हैं अब हम अगली कहानी की तरफ। अब हम देखते हैं कि प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम में वास्तव में होता क्या है। अब हम ये देखने जा रहे हैं कि भैया एक्चुअली में प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम में क्या होता है। इस प्रक्रम के दौरान कुछ घटनाएं होती हैं, जैसे क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा को एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। क्लोरोफिल क्या करती है? सो क्लोरोफिल, जिसे हिंदी में हम क्या बोलते हैं, पर्णहरित बोलते हैं बेटा। हिंदी में ये क्या कहलाती है? सो ये कहलाती है पर्णहरित। कभी कंफ्यूज मत हो जाना, पता चला कहीं पर्णहरित नाम मिल जाए तो आप सोचो कि इसकी बात चल रही है। सो क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा को एब्जॉर्ब कर लिया जाता है और प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित करना तथा जल अणुओं का हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन में अपघटन, ये इसकी बात बताई जा रही है। और कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट में अपचयन, यहाँ पर पूरी प्रोसेस के बारे में बताया जा रहा है कि अब हम देखते हैं कि प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम में वास्तव में क्या होता है। तो ये पूरी चीजें होती हैं। अब ध्यान से देखें, ये आवश्यक नहीं है कि ये चरण तत्काल एक के बाद दूसरा हो। उदाहरण के लिए मरुद्भुत पौधे जो होते हैं रात्रि में कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और एक मध्यस्थ उत्पाद बनाते हैं। दिन में क्लोरोफिल ऊर्जा एब्जॉर्ब करके अंतिम उत्पाद बनाता है। ठीक है, चलिए अब आते हैं हम आगे की तरफ। आइए अब हम एक काम करते हैं, हम देखें कि उपरोक्त अभिक्रिया का प्रत्येक घटक प्रकाश संश्लेषण के लिए किस प्रकार क्या है भैया आवश्यक है। चलो इस चीज को हम जानते हैं, इस चीज को हम समझते हैं। इससे रिलेटेड एक इमेज यहाँ पर दी गई है जिसकी अभी हम हेल्प लेंगे, जिसका अभी हम सहारा लेंगे ताकि हमारी ये जो थ्योरी है हमें अच्छे से समझ में आ जाए। अभी तक मैंने आपको किस किस के बारे में बताया, फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण, मैंने आपको यहाँ पर बताया फूड किस सेक्शन में बनता है प्लांट्स के, स्वपोषी में कौन आते हैं, हमने पूरी प्रोसेस जान ली। मैंने वहाँ पर एक बार हरित लवक शब्द का भी प्रयोग किया। क्लास नाइन्थ में हमें ये पढ़ाया गया है कि जो लवक है भाई वो कितने प्रकार के होते हैं। सो ये जो लवक होते हैं ना बेटा, ये तीन तरीके के होते हैं। कौन कौन से होते हैं?
एक होता है वर्णी लवक, एक होता है बेटा अवर्णी लवक और एक होता है हरित लवक। ओके, तो सुनो, आइए हम देखें कि उपरोक्त अभिक्रिया का प्रत्येक घटक प्रकाश संश्लेषण के लिए किस तरह से आवश्यक है। तो सबसे पहले तो हमने देखा, यदि आप ध्यानपूर्वक एक पत्ती के अनुप्रस्थ काट का सूक्ष्मदर्शी यानी माइक्रोस्कोप से अगर आप इसका अवलोकन करेंगे, जैसा कि यहाँ पर हमारी इमेज में बताया है जो कि 5.1 है, तो आप नोट करेंगे कि कुछ कोशिकाओं में हरे रंग के बिंदु दिखाई देते हैं। जी हाँ, बिल्कुल दिखाई दे रहे हैं। और ये हरे बिंदु जो है वो कोशिकांग है। कोशिकांग बोले तो कोशिका अंगक, हमने क्लास नाइन्थ में पढ़ा हुआ है। कोशिका के कई सारे क्या होते हैं, अंगक होते हैं। उन्हीं में से एक अंगक क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट होता है। बेटा इंग्लिश में ये क्लोरोप्लास्ट होता है, हिंदी में इसे हम क्या बोलते हैं, सो हिंदी में इसे हम हरित लवक बोलते हैं। इसमें ही क्या पाया जाता है, क्लोरोफिल पाया जाता है। समझे कि नहीं समझे? तो हमने क्या देखा, हमने यह जाना कि भैया जो एक कोशिकांग है वही यहाँ पर उसकी बात चल रही है कि यदि आप ध्यानपूर्वक एक पत्ती के अनुप्रस्थ काट को देखते हैं तो अगर हम इस सेक्शन को, अनुप्रस्थ काट को जूम करके देखेंगे तो हमें क्या दिखाई देगा, सूक्ष्मदर्शी से देखने पर हम अवलोकन करेंगे तो हमें पता चलेगा कि भैया कोशिकाओं में हरे रंग के बिंदु दिखाई देते हैं और ये हरे बिंदु जो है वो कोशिकांग है और इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, हरित लवक बोलते हैं, यानी कि क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं। ओके, ये कोशिका अंगक एक ऐसा कोशिका अंगक है जो केवल और केवल बेटा प्लांट्स में पाया जाता है, हमारे में नहीं पाया जाता है। इस चीज का मेनली ध्यान रखेंगे आप सभी। क्या ध्यान रखेंगे कि ये हरित लवक जो है वो केवल और केवल किस में पाया जाता है, पादप कोशिका में। जंतु कोशिका में, हमारे शरीर की कोशिका में इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। क्यों? क्योंकि हम हमारा खाना जो है स्वपोषी तरीके से नहीं बनाते हैं, हम पोषण में स्वपोषण नहीं करते हैं, वो प्लांट्स करते हैं, तो उन्हें क्या चाहिए, हरित लवक चाहिए। ठीक है, तो इसी के साथ आइए हमें क्रियाकलाप करते हैं। अब आगे इसकी एक एक्टिविटी आएगी, वो अभी हम देखेंगे, जो दर्शाता है कि प्रकाश संश्लेषण के लिए प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल आवश्यक है। बिल्कुल अभी हम क्लोरोफिल के बारे में जानेंगे, समझेंगे कि क्या सच में प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल इंपॉर्टेंट है, ये सब हम जानेंगे। पर पहले इस इमेज को ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर पत्ती की एक अनुप्रस्थ काट का प्रयोग किया है, जिसमें आप देख सकते हैं द्वार कोशिका आपको दिख रही है, वायु कोश है, हरित लवक है, निचली बाह्य त्वचा आपको दिख रही है और इसी के साथ साथ मैं आपको बताऊंगी कि इसके पत्ती के पार्ट्स भी आपको दिखाई दे रहे होंगे। सो बात कुछ इस तरह से है कि यहाँ पर हरित लवक के बारे में मेनली हमें जानना था कि भाई अगर हम इसे पत्ती में देखना चाहें तो किस तरह से ये हमें दिखाई देगी, तो इस तरह से हमें दिखाई देगी।
अब हम आते हैं क्लोरोफिल की उस एक्टिविटी की तरफ जो हमें अभी करनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं उस एक्टिविटी को। उम्मीद करती हूँ कि जितना भी अभी हमने पढ़ा है वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। स्वपोषी पोषण आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ये वाला पूरा पार्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अब आते हैं हम हमारी इस एक्टिविटी की तरफ, इस क्रियाकलाप की तरफ और इसे समझते हैं। सबसे पहले तो हम इसमें क्या करेंगे, एक एक सेक्शन को पढ़ेंगे, एक एक सेक्शन को जानेंगे। जैसे हमें एक्टिविटी में जो जो कहा जा रहा है ना वो स्टेप बाय स्टेप हम करेंगे। सबसे पहले क्या बोल रहे हैं कि गमले में लगा एक शबलित पत्ती। अब शबलित पत्ती कुछ बच्चों को नहीं पता होगा, सो बेटा यहाँ हम उदाहरण के लिए क्या कर सकते हैं, मनी प्लांट, ये तो आप सबने अपने घर में देखा ही होगा, या फिर हम क्रोटन का पौधा ले सकते हैं, उसका यहाँ पर यूज करने को कहा जा रहा है। अरे भाई शबलित पतली पत्ती मतलब एक ऐसी पत्ती जो आपने देखा होगा कि भाई ज़्यादा मतलब थोड़ी ग्रीन होती है और उसमें थोड़ा सा येलो जैसा पार्ट होता है, अभी आगे आपको वो मिलेगी, तो वही शबलित पत्ती होती है। मनी प्लांट में आपने जनरली उसे देखा होगा कि कुछ सेक्शन उसका येलो सा भी होता है। सो गमले में लगा एक शबलित पत्ती वाला हमें पौधा लेने को कहा जा रहा है और ये गमले में लगा होना चाहिए। फिर पौधे को हमें तीन दिन के लिए बेटा अंधेरे कमरे में रखिए ताकि उसका संपूर्ण मंड जो है वो प्रयुक्त हो जाए। अब तीन दिन तक उसे एक बंद कमरा या मैं कह सकती हूँ अंधेरे कमरे में रखने को कहा जा रहा है। किसमें? अंधेरे कमरे में। अब जब अंधेरे कमरे में रखने को बोल रहे हैं इसका मतलब उसे सनलाइट नहीं मिल रही होगी, सूर्य का प्रकाश नहीं मिल रहा होगा, और जब उसे सनलाइट नहीं मिल रही होगी तो मतलब वो अपना जो फूड है वो नहीं बना पा रही होगी, मतलब वो अपनी बची हुई एनर्जी को जो है वो यूज़ कर रही होगी। तभी तो कह रहे हैं कि पौधे को तीन दिन तक अंधेरे कमरे में रखिए ताकि उसका जो मंड है वो अच्छी तरह से प्रयुक्त हो जाए, बची कुछ एनर्जी से वो अपना तब तक काम चला ले। अब क्या बोल रहे हैं कि अब पौधों को लगभग छह घंटे के लिए सूर्य के प्रकाश में रखिए। ठीक है भैया, अगली स्टेप क्या है, तो अब कह रहे हैं कि जब ये पूरी प्रोसेस हो जाएगी तो अब छह घंटे के लिए वो जो पौधा था उसे हम सनलाइट में रख देते हैं, सूर्य के प्रकाश में रख देते हैं। ओके, पौधे से एक पत्ती को तोड़ लीजिए और वो जो पौधा था, जो प्लांट था, उससे एक पत्ती को हमें तोड़ तोड़ लेना है। इसमें हरे भाग को अंकित करिए और उन्हें एक कागज पर ट्रैक कर लीजिए। ठीक है भाई, ट्रेस कर लीजिए। तो उसमें से एक पत्ती को हमें तोड़ लेना है, तो इसमें हरे भाग को अंकित करें और इसी के साथ क्या करना है, एक कागज पर उसे ट्रेस कर लीजिए। कुछ मिनट के लिए इस पत्ती को उबलते पानी में डाल दीजिए। क्या बोल रहे हैं भैया, कुछ मिनट के लिए आप एक काम करिए, कुछ मिनट ध्यान रखना, इस पूरे प्रोसेस के बाद हमें कुछ मिनट के लिए उबलते हुए पानी में उस पत्ती को डाल देना है, बस कुछ मिनट, ठीक है। इसके बाद इसे अल्कोहल से भरे बीकर में डुबो दीजिए। एक ऐसा बीकर लेना है जो पूरी तरह से किससे भरा हुआ है, अल्कोहल से, उसमें फिर हमें इसे डुबोना है। क्या ये पूरी बात आप सभी को समझ में आई? एक्टिविटी कभी भी बेटा ऐसे ही की जाती है। फिर से इसे जानते हैं, फिर से इसे समझते हैं। सिंपली मैंने आपसे ये बोला है कि गमले में लगा एक शबलित पत्ती वाला हमें पौधा लेना है। पौधे को तीन दिन अंधेरे कमरे में रखना है ताकि मंड जो है वो सही तरह संपूर्ण मंड प्रयुक्त हो जाए।
अब पौधे को लगभग छः घंटे के लिए सनलाइट में रख दीजिए, ठीक है भैया, रख देंगे। यहाँ मंडे जब अच्छे से प्रयुक्त हो जाएगा, फिर उसको नई ऊर्जा बनाने के लिए सनलाइट में रखेंगे ओनली सिक्स आवर्स के लिए। पौधे से एक पत्ती को तोड़ लीजिए और उसे उसके हरे भाग को अंकित कर लीजिए और उसे एक कागज पर ट्रेस कर लीजिए। कुछ मिनट के लिए इस पत्ती को उबलते हुए पानी में हम डाल देंगे और उसके बाद एक बीकर में हमें इसको रखना होगा जो कि अल्कोहल से भरा हुआ होगा, उसमें हमें उस पत्ती को डुबो देना है। फिर क्या होगा, इस बीकर को सावधानी से जल उष्मक में रखकर तब तक गर्म करिए जब तक अल्कोहल उबलने ना लगे। तो हमसे क्या बोल रहे हैं कि अब इस बीकर को सावधानी से जल ऊष्मक में रखकर तब तक गर्म करो जब तक वो अल्कोहल ना उबलने लगे। और अब क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि भैया पत्ती के रंग का क्या होता है, विलयन का रंग जो है यानी कि वो जो सॉल्यूशन है उसका क्या होगा, वो कैसा होगा। तो दो तरीके के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो मैं आपको सबसे पहले यहाँ पर बताना चाहती हूँ कि वो जो लीफ है, वो जो पत्ती है, अगर हम इस तरह से पूरी प्रोसेस करते हैं ना बेटा, तो होगा ये कि पत्ती कलरलेस हो जाएगी, रंगहीन हो जाएगी और क्लोरोफिल अल्कोहल में घुल जाएगा और अल्कोहल हरा हो जाता है। अल्कोहल कैसा हो जाएगा, ग्रीन कलर का हो जाएगा। सेल वॉल टूट जाती है, प्लांट जो हमारी लीफ के अंदर सेल वॉल है भैया वो टूट जाएगी, जिसके कारण जो क्लोरोप्लास्ट या फिर मैं कहूँगी हमारा जो क्लोरोफिल है, बेसिकली इसकी बात चल रही है, तो पत्ती कलरलेस हो जाएगी, रंगहीन, उसका जो पूरा कलर था तो क्लोरोफिल अल्कोहल में घुल जाएगा, जिसके कारण अल्कोहल ही कैसा हो जाएगा, ग्रीन हो जाएगा। क्या आप सबको मेरी बात समझ में आई? सो, इस पूरी एक्टिविटी को जब हमने देखा तो हमसे क्वेश्चन पूछा गया, हमने उसे रिपीट किया और उसका आंसर दे दिया। नाउ आगे बढ़ते हैं, अब हम अगले इससे रिलेटेड कहानी को समझते हैं। अब कुछ मिनट के लिए इस पत्ती को आयोडीन के तनु विलयन में डाल दीजिए। अब थोड़ी देर के लिए इसे आयोडीन के तनु विलयन में डालने को बोल रहे हैं। पत्ती को बाहर निकालकर उसके आयोडीन को फिर धोने को बोल रहे हैं। पत्ती के रंग की अगर बात करें तो वो चित्र पाँच दशमलव दो का अवलोकन करने को बोल रहे हैं कि पत्ती के रंग का अवलोकन कीजिए और प्रारंभ में पत्ती का जो ट्रेस किया था तथा उसकी तुलना इससे कीजिए। पत्ती के विभिन्न भागों में मंड की उपस्थिति के बारे में आप क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं, ये भी आपको यहाँ पर बेटा बताना है। तो चलो ये भी हम यहाँ पर देख लेते हैं, ये भी हम यहाँ पर समझ लेते हैं। सबसे पहले हमने जाना कि ये एक शबलित पत्ती है, है ना, जो मंड परीक्षण से पहले की है, और ये मंड परीक्षण के बाद की पत्ती है। हमने देखा कि भैया ये जो है शबलित पत्ती जो ग्रीन भी होती है, येलो भी होती है, कुछ इस प्रकार से होती है। हमने देखा कि यार इसका जो ये ग्रीन कलर है वो जो है चेंज हो जाएगा, वो कलर पर, परावर्तित परिवर्तित हो जाएगा। तो हमसे क्या बोल रहे हैं कि पत्ती के विभिन्न भागों में मंड की उपस्थिति के बारे में आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं। तो हमने देखा कि पत्ती का हरा भाग गहरा नीला हो जाता है, ये स्टार्च की उपस्थिति को बता रहा है और पत्ती का रंगहीन भाग जो है, यानी कि जो कलरलेस पार्ट है, वो स्टार्च के निर्माण को नहीं दर्शा रहा है। इस गतिविधि से हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल बहुत ज़्यादा क्या होता है भैया, आवश्यक होता है। ठीक है, तो पत्ती के विभिन्न भागों में मंड की उपस्थिति के बारे में आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं, ये हमसे पूछा था। हमने बता दिया पत्ती का हरा भाग गहरा नीला हो जाता है, ये स्टार्च की उपस्थिति को बता रहा है, क्योंकि स्टार्च में स्टार्च का एक्सपेरिमेंट ही तो ऐसे ही किया जाता है ना। तो हमने जब ये एक्सपेरिमेंट किया तो भैया उसने अपना कलर चेंज करके नीले में परिवर्तित कर दिया, जिसने हमें बताया कि पत्ती का हरा भाग नीला हो जाता है, ये स्टार्च की उपस्थिति को बता रहा है, और पत्ती का रंगहीन भाग स्टार्च के निर्माण को नहीं दर्शाता है। इस गतिविधि से ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि प्रकाश संश्लेषण के लिए भैया क्लोरोफिल की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होती है, मतलब क्लोरोफिल अति मात्रा में आवश्यक होता है। ओके, अब आते हैं हम आगे की तरफ प्रकाश संश्लेषण के लिए। ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा। प्रकाश संश्लेषण के लिए गैसों का अधिकांश आदान प्रदान इन्हीं छिद्रों के द्वारा होता है, लेकिन यहाँ ये जानना भी आवश्यक है कि गैसों का आदान प्रदान तने जड़ तने जड़ और पत्तियों की सहायता से भी होता है। इन रंध्रों से पर्याप्त मात्रा में जल की भी हानि होती है। सो यहाँ पर आप रंध्रों के बारे में जान पा रहे होंगे। चलो इसे भी हम देख लेते हैं। सो प्रकाश संश्लेषण के लिए गैसों का जो अधिकांश आदान प्रदान जो होता है, मतलब जो गैसेस एक्सचेंज होती हैं, फॉर एग्जाम्पल CO2 का आना, O2 का बाहर जाना, इन दोनों ही प्रोसेस के बारे में अगर हम बात करें वो सब रंध्र की सहायता से होता है, जिसे इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं, स्टोमेटा बोलते हैं बेटा। सो प्रकाश संश्लेषण के लिए गैसों का अधिकांश आदान प्रदान इन्हीं छिद्रों के द्वारा होता है, लेकिन यहाँ ये जानना भी आवश्यक है कि गैसों का आदान प्रदान तन तने हो गए और जड़ हो गई और पत्तियों की सहायता से भी होता है। इन रंध्रों से प्राप्त मात्रा में जल की भी हानि होती है। सो आपको यहाँ पर रंध्र दिखाई दे रहा होगा, ये है इसका ए वाला पार्ट, ये है इसका बी वाला पार्ट, जहां आप देख पा रहे होंगे सबसे पहली चीज कि ये क्या है, रंध्र छिद्र है, है ना, और ये क्या है, इसमें हरित लवक है। ये वाला सेक्शन किसका है, हरित लवक का है, ग्रीन ग्रीन आपको दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर ये दोनों ही साइड क्या है, गार्ड सेल है। ये वाला सेक्शन खुला रंध्र है और ये वाला जो है बंद रंध्र है, यानी ओपन स्टोमेटा है और ये क्लोज स्टोमेटा है। सो बात कुछ इस तरह से है कि जो चीज़ें इसे चाहिए होती है वो अपने अंदर ले लेती है और इसे ऐसे खुला रखती है, और फिर जब इसे नहीं चाहिए होती है तो ये बंद कर लेती है। सो बेसिकली देखा जाए तो ये गार्ड सेल्स रक्षी कोशिकाएं होती हैं जो बेसिकली क्या करती हैं, इसको जो है प्रोटेक्ट करने का, ये चीज़ों के आदान प्रदान में सहायता करती हैं। कहाँ पाई जाती है? तो जस्ट मैंने अभी आपको ये पढ़ाया था ना, इसी में ही जो लीव्स होती है ना, उन्हीं में ही क्या होते हैं, छोटे छोटे से, बहुत छोटे छोटे से छिद्र होते हैं, उन्हीं को ही क्या कहा जाता है बेटा, स्टोमेटा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्टोमेटा कहा जाता है। सो प्रकाश संश्लेषण के लिए गैसों का अधिकांश आदान प्रदान इन्हीं छिद्रों के द्वारा होता है। लेकिन यहाँ ये जानना भी आवश्यक है कि गैसों का आदान प्रदान तने, जड़ और पत्तियों की सहायता से भी होता है। इन रंध्रों से पर्याप्त मात्रा में जल की भी हानि होती है। बिल्कुल सही कहा है कि भैया इन रंध्रों से पर्याप्त मात्रा में जल की भी हानि होती है। नेक्स्ट आते हैं, अतः जब प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता नहीं होती तब पौधा इन छिद्रों को बंद कर लेता है और छिद्रों का खुलना और बंद होना द्वार कोशिकाओं का ही एक कार्य होता है। ठीक है, जब प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता मान लो नहीं है तो ये जो क्या, ये क्या करता है, तो पौधा इन छिद्रों को, स्टोमेटा को बंद कर देता है और छिद्रों का खुलना और बंद होना द्वार कोशिकाओं का कार्य होता है। का एक क्या है भाई, कार्य है। द्वार कोशिकाएं अभी मैंने आपको बताई थी ना, ऐसे थी फिर बंद हो रही, ऐसी थी फिर बंद हो रही थी। ठीक है, इसी के साथ द्वार कोशिकाओं में जब जल अंदर जाता है तो फिर भैया वो फूल जाती हैं और रंध्र का जो छिद्र है वो खुल जाता है। इसी के साथ इसी तरह जब द्वार कोशिकाएं सिकुड़ती हैं तो छिद्र जो है वो बंद हो जाता है। ऐसे हम इसे समझ सकते हैं। ठीक है, नाउ आते हैं अब हम अपनी अगली एक्टिविटी की तरफ। चलो इसे हम जानते हैं, चलो इसे हम पढ़ते हैं। नेक्स्ट एक्टिविटी हमसे क्या कहती है बेटा, लगभग, अच्छा एक इमेज यहाँ दिख रही है, पहले इसे समझेंगे फिर इसे समझेंगे। लगभग समान आकार के गमले में लगे दो पौधे लीजिए। तो समान आकार के गमले में लगे हमें दो पौधे लेना है। तीन दिन तक उन्हें अंधेरे कमरे में रखिए। ठीक है भैया, सेम उसी तरह से हम इसकी भी प्रोसेस करते हैं। तीन दिन तक हम इसे किस में रखते हैं, एक अंधेरे कमरे में रख देते हैं। आप प्रत्येक पौधे को अलग-अलग कांच पट्टिका पर रखिए और एक पौधे के पास वॉच ग्लास में पोटेशियम हाइड्रोक्साइड रखिए और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करने के लिए किया जाता है। बिल्कुल सही कहा है हमने, देखा एक पौधा ये था, दूसरा पौधा ये है, है ना। अब हमसे क्या बोल रहे थे, ये ए है, पहली बात तो ये बी है, दूसरी चीज की एक में हमें क्या रखना है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, और एक में क्या होगा, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड नहीं होगा। समझे कि नहीं समझे? सो, एक में पोटेशियम हाइड्रोक्साइड होगा और एक में पोटेशियम हाइड्रोक्साइड नहीं होगा। ठीक है, तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड वॉच ग्लास में है और यहाँ पर एक बेल जार आपको दिखाई दे रहा है, बता रही हूँ अभी, क्योंकि इसको बेल जार से क्या किया है, पैक। तो हमसे क्या बोल रहे थे, आप प्रत्येक पौधे को अलग-अलग कांच पट्टिका पर रखिए, ठीक है, और एक पौधे के पास वॉच ग्लास में पोटेशियम हाइड्रोक्साइड रखिए और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करने के लिए किया जाता है। चित्र 5.4 के अनुसार दोनों पौधों को अलग-अलग बेल जार से ढक दीजिए। तो ये है भैया बेल जार, जिससे हमने इसे अच्छे से क्या कर दिया है, ढक दिया है, बोल सकते हैं पैक कर दिया है। अब क्या बोल रहे हैं बेटा, तो सुनो, जार के तले को सील करने के लिए कांच पट्टिका पर हमें यहाँ पर वैसलीन लगाने को कहा जा रहा है। इससे प्रयोग वायुरोधी हो जाता है, मतलब जो है वायुरोधी हो जाता है, मतलब गैसेस एक्सचेंज नहीं हो पाएंगे, उसको रोकने का काम करता है। लगभग दो घंटे के लिए पौधों को सूर्य के प्रकाश में रख दीजिए, सनलाइट में रख दीजिए। एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, ये जो पूरी प्रोसेस हुई है इस वाले सेक्शन में अगर हम इसे ध्यान से देखें तो पहली बात तो ये बेल जार से दोनों ही चीज़ें क्या हैं, ढकी हुई हैं, मतलब इसके पास अभी सनलाइट या दूसरी चीज़ें अलग से नहीं पड़ रही हैं। हमने एक चीज़ नोटिस की कि इसमें पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है, सो ध्यान से सुनना, ये कार्बन डाइऑक्साइड को बहुत जल्दी क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब यानी कि अवशोषित कर लेता है। ओके, बस ये चीज़ मैं अभी बता रही हूँ क्योंकि अब क्या बोल रहे हैं कि कहाँ गया, हाँ अब दो घंटे के लिए पौधों को सूर्य के प्रकाश में रखिए। ठीक है भैया, पहले हमने उसे पैक कर दिया था बेल जार में, है ना, और हमसे क्या बोल रहे हैं अब कि इसे दो घंटे के लिए सनलाइट में रख दीजिए। प्रत्येक पौधे से एक पत्ती तोड़िए तथा उपरोक्त क्रियाकलाप की तरह उसमें मंड की उपस्थिति की जांच कीजिए। क्या दोनों पत्तियां समान मात्रा में मंड की उपस्थिति दर्शाती हैं? इस क्रियाकलाप से आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं? तो सुनो, थोड़ा सा पीछे यदि हम चलते हैं, थोड़ा सा पीछे अगर हम होते हैं तो हमसे बोल रहे हैं कि अगर इस स्थिति और इस स्थिति की बात करूं तो मंड की मात्रा दोनों में कैसी है, तो ध्यान से सुनो। सबसे पहली चीज कि इसमें पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है, अगर इसमें थोड़ी मात्रा में मंड होगा भी, मान लो थोड़ी मात्रा में इसमें या थोड़ी मात्रा में इसमें, तो अगर थोड़ी मात्रा में इसमें मंड होगा भी ना तो CO2 उसे बहुत जल्दी क्या कर लेगी, एब्जॉर्ब, यानी कि क्या कर लेगी, अवशोषित, यानी कि इसमें मंड की मात्रा और इसमें दोनों में समान बिल्कुल भी नहीं होगी। और दूसरी चीज कि इन्हें क्या बोल रहे हैं, दो दो घंटे के लिए वापस से सनलाइट में रखने को कहा जा रहा है। तो अगर हम ऐसा करते हैं, लगभग दो घंटे के लिए पौधों को सूर्य के प्रकाश में रखिए और प्रत्येक पौधे से एक पत्ती को तोड़ने को कह रहे हैं और उपरोक्त क्रियाकलाप की तरह उसमें मंड की स्थिति की जांच कीजिए। यदि बेटा हम ऐसा करते हैं ना, और अगर हम ऐसा देखते हैं तो हमें भी पता है कि इस वाले सेक्शन में कार्बन डाइऑक्साइड का एब्जॉर्प्शन जल्दी होगा, यानी कि इसमें मंड की मात्रा कम होगी, किसकी तुलना में, इसकी तुलना में, इसमें थोड़े थोड़ा नहीं काफ़ी कम होगा और इसमें मंड कैसा होगा, ज़्यादा होगा। ठीक है, तो हमसे बोल रहे थे क्या दोनों पत्तियां समान मात्रा में मंड की उपस्थिति दर्शाती हैं, तो हम क्या कहेंगे, नहीं, दोनों पत्तियां समान मात्रा में मंड की स्थिति नहीं दर्शाती हैं, तो हम नहीं ही बोल रहे हैं, है ना। अब आते हैं एक और कहानी की तरफ, क्या बोल रहे हैं कि इस क्रियाकलाप से आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं। तो जब हमने इस पूरी एक्टिविटी को बहुत ध्यान से देखा तो हमें एक चीज़ पता चली, और वो पता चला कि जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, यानी कि बेटा जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। सो इससे हमें पता चला कि जो हमारी CO2 है वो इस प्रोसेस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, उसका होना क्या है, आवश्यक है। नहीं होगी, उसकी कमी होगी तो आपको पता है क्या होगा, अभी हमने ये जाना। नेक्स्ट इसके आगे की कहानी को हम पढ़ते हैं। उपरोक्त दो क्रियाकलापों के आधार पर क्या हम ऐसा प्रयोग कर सकते हैं जिससे प्रदर्शित हो सके कि प्रकाश संश्लेषण के लिए सूर्य के प्रकाश की आवश्यकता होती है।
अब तक हम ये चर्चा कर चुके हैं कि स्वपोषी अपनी ऊर्जा की आवश्यकता की पूर्ति कैसे करते हैं, लेकिन उन्हें भी आ, उनके शरीर के निर्माण के लिए अन्य कच्ची सामग्री की आवश्यकता होती है। स्थलीय पौधे प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक जल की पूर्ति जड़ों तथा जड़ों द्वारा मिट्टी में उपस्थित जल के अवशोषण से करते हैं। तो पहली बात तो इसका आंसर जल्दी से आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे, इतना कोई बड़ा क्वेश्चन है नहीं वो। और स्थलीय पौधे जो होते हैं बेटा वो प्रकाश संश्लेषण के लिए यानी फोटोसिंथेसिस के लिए आवश्यक जल की जो पूर्ति है ना, मतलब जो जल की आवश्यकता होती है, सो उस आवश्यक जल की पूर्ति जड़ों द्वारा मिट्टी में उपस्थित जल के अवशोषण से यानी कि वाटर के एब्जॉर्प्शन से करते हैं। ठीक है, ओके। इसी के साथ नाइट्रोजन, फास्फोरस, लोहा तथा मैग्नीशियम अन्य पदार्थ भी मिट्टी से ही लिए जाते हैं। ये कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जो हमें किससे प्राप्त होते हैं, प्लांट्स को मिट्टी से प्राप्त होते हैं। नाइट्रोजन एक ऐसा आवश्यक तत्व है जिसका प्रयोग या जिसका उपयोग प्रोटीन तथा अन्य यौगिकों के संश्लेषण में किया जाता है। इसे अकार्बनिक नाइट्रेट का नाइट्राइट के रूप में जो है लिया जाता है। क्या बोलते हैं इसे, किस रूप में लिया जाता है? सो इसे अकार्बनिक नाइट्रेट का नाइट्राइट के रूप में लिया जाता है। इन्हें उन आ, आ, उन्हें इन्हें उन कार्बनिक पदार्थों के रूप में लिया जाता है जिन्हें जीवाणु वायुमंडलीय नाइट्रोजन से बनाते हैं, यानी वायुमंडल का जो नाइट्रोजन है उससे बनाते हैं। ओके, चलिए सो, अब आते हैं हम अपनी अगली कहानी की तरफ। हमने स्वपोषी पोषण क्या होता है ये बहुत अच्छे से जान लिया है, ये बहुत अच्छे से समझ लिया है। अब हमने ये ये पूरी प्रोसेस तो हो गई कि जो प्लांट्स होते हैं, ग्रीन प्लांट्स होते हैं, कैसे वो सनलाइट की हेल्प से अपना फूड बनाते हैं और फिर उसे खाते हैं और एनर्जी लेते हैं। अब बात आती है कि मैम विषम पोषी पोषण क्या होते हैं। सो प्रत्येक जीव अपने पर्यावरण के लिए अनुकूलित है। भोजन के स्वरूप और उसकी उपलब्धता के आधार पर पोषण की विधि विभिन्न प्रकार की हो सकती है। इसके अतिरिक्त यह जीव के भोजन ग्रहण करने के ढंग पर भी निर्भर करती है। उदाहरण के लिए यदि भोजन का जो स्रोत है वो अचल है, जैसे कि घास हो गई, या फिर गतिशील जैसे कि हिरण हो गया, है ना। तो हमने क्या बोला कि यदि भोजन स्रोत अचल जैसे कि घास हो गया या फिर गतिशील जैसे कि हिरण है, दोनों प्रकार के भोजन का अभिगम का तरीका भी कैसा होगा, अलग अलग होगा। इन दोनों प्रकार के भोजन का तरीका भी या इनके अभिगम का तरीका भी कैसा होगा, अलग अलग होगा, चाहे वो उस अचल घास की बात करें या फिर हम उस गतिशील हिरण की बात करें। आप मुझे बता सकते हैं कैसे होगा, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। इसी के साथ नेक्स्ट आते हैं अब हम जीवों द्वारा भोजन ग्रहण करने और उसके उपयोग की युक्तियाँ कैसी होती हैं, अनेक होती हैं। कुछ जीव भोज्य पदार्थों का विघटन शरीर के बाहर ही कर देते हैं और तब उनका क्या होता है, अवशोषण करते हैं। फफूंदी हो गई, यीस्ट हो गया, मशरूम आदि कवक इसके क्या होते हैं, उदाहरण हैं। अन्य जीव संपूर्ण भोज्य पदार्थ का अंतर्ग्रहण करते हैं तथा उनका पाचन शरीर के ही अंदर हो जाता है।
इसी के साथ जीव द्वारा किस भोजन का अंतर्ग्रहण किया जाए तथा उसके पाचन की विधि उसके शरीर की अभिकल्पना तथा कार्यशैली पर ही निर्भर करती है। कुछ अन्य जीव जैसे पौधों और जंतुओं को बिना मारे उनसे पोषण प्राप्त करते हैं। ये पोषण युक्ति अमरबेल, किलनी होगी, जू, लीच और फीताकृमि बहुत से जीवों द्वारा प्रयुक्त की जाती है। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ सबसे लास्ट सबसे एंड की कहानी वो ये है कि भैया जीव अपना पोषण कैसे करते हैं। तो भोजन और उसके अंतर्ग्रहण की विधियां कैसी होती हैं, भिन्न होती हैं, अलग होती हैं। अतः विभिन्न जीवों में पाचन तंत्र भी कैसा होता है, भिन्न होता है। भाई कुछ जीव ऐसे होते हैं जो इतने छोटे हैं जिन्हें हम हमारी अनएडेड आई से या नग्न आंखों से नहीं देख सकते। इसे देखने के लिए हमें क्या चाहिए, माइक्रोस्कोप, है ना। और कुछ जीव जो है वो थोड़े बड़े होते हैं, जैसे हम हो गए और हमसे भी बड़े क्या हो गए, जैसे एक एग्जाम्पल के लिए हाथी ले लिया हमने। हम सबके डाइजेशन का तरीका क्या होगा अलग, क्योंकि हमारे बॉडी का स्ट्रक्चर भी क्या है, अलग है। सो भोजन और उसके अंतर्ग्रहण की विधि कैसी है, भिन्न है। अतः विभिन्न जीवों में पाचन तंत्र भी कैसा होता है, भिन्न है। एक कोशिकीय जीवों में भोजन संपूर्ण सतह से लिया जा सकता है, लेकिन जीव की जटिलता बढ़ने के साथ साथ विभिन्न कार्य करने वाले अंग भी कैसे हो जाते हैं, विशिष्ट हो जाते हैं। उदाहरण के लिए हम इसमें अमीबा का बेस्ट एग्जाम्पल ले सकते हैं, क्योंकि एक कोशिकीय जीव में अमीबा आता है। सो अमीबा कोशिकीय सतह से अंगुली जैसी अस्थायी प्रवर्ध की मदद से भोजन को ग्रहण करता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। ये इसका कूटपाद वाला सेक्शन है जिसे हम पादाभ भी बोलते हैं। ये वाला जो सेक्शन है उसकी खाद रिक्तिका है और अंदर उसके क्या है, यहाँ पे खाद कण है। फिर हमने देखा कि किस तरह से जो अमीबा है उसमें पोषण पहुंचता है या अमीबा में पोषण कैसे होता है, ये हमने जाना। क्लियर? तो हमने जाना ये प्रवर्ध भोजन के कणों को घेर लेते हैं और संगलित होकर खाद रिक्तिका बनाने का काम करते हैं, जैसा कि आप इस इमेज में देख ही सकते हैं। खाद रिक्तिका के अंदर जटिल पदार्थों का विघटन सरल पदार्थों में किया जाता है और वे कोशिका द्रव्य में विसरित हो जाते हैं, जो कि साइटोप्लाज्म होता है अंदर, उसमें बचा हुआ अपच पदार्थ जो है वो कोशिका की सतह की ओर गति करता है तथा शरीर से बाहर जो है उसको निष्कासित कर दिया जाता है। पैरामीशियम भी एक कोशिकीय जीव है, इसकी कोशिका का एक निश्चित आकार होता है तथा भोजन एक विशिष्ट स्थान से ही इसमें ग्रहण किया जाता है। एक कोशिकीय जीव में तो बहुत सारे जीव आते हैं, जैसे अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना, ये सब इसमें आते हैं। ओके, सो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि ये सेशन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, कहानी आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी। इस चैप्टर में हमने इस वाले पार्ट में मेनली अभी मैंने आपको पोषण के बारे में बताया है। नेक्स्ट सेशन में लेकर आऊंगी जहां पर हम ह्यूमंस में जानेंगे पोषण की प्रोसेस के बारे में। सो वीडियो कैसी लगी है तो इसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो ज़रूर करिएगा। इसी के साथ Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp, ये है Magnet Brains के अदर प्लेटफॉर्म्स। वाईटी पर बेटा आप हमारे सेशंस ले सकते हैं, हमारे क्लासेस ले सकते हैं।
एप्लीकेशन के थ्रू भी आप हमसे जुड़ सकते हैं, वेबसाइट के थ्रू भी आप हमसे जुड़ सकते हैं, हमारी क्लासेस जो हैं वो अटेंड कर सकते हैं। और इसी के साथ बेटा ई नोट्स और ई बुक की लिंक आपको कहाँ मिलेगी? नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये है हमारे हिंदी इंग्लिश मीडियम के top courses, CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths crash course और स्पोकन इंग्लिश। इसी के साथ यदि आप इंग्लिश मीडियम चैनल या आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो हमारा एक और चैनल है इंग्लिश मीडियम का, जहाँ केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की क्लासेस आपको प्रोवाइड की जाती है। ई नोट्स और ई बुक की लिंक आपको पता चल गई है। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, इसके आगे की कहानी कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you class.